नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mayank Shekhar, selected candidate in Food Corporation of India batch 2020 और आप सभी दोस्तों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल selection mentor पे, जहां पे हम पर डे आप सभी के साथ Vocabulary ka panchnama लेकर आते हैं। और आज हमारा टेंथ क्लास है, जहां पे पर डे आप सभी के साथ हम पांच Vocabulary वर्ड्स का डिस्कशन हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में किया करते हैं। आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ सकते हो, ये उसका लिंक है, जहाँ पे किसी भी एग्जामिनेशन से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन, कोई भी अपडेट्स आपको मिलता रहेगा। आप चाहो तो आप हमारे mentor ankur Sharma सर के साथ कांटेक्ट कर सकते हो, या फिर आप हमारे mentor Virad Dubey सर के साथ भी कांटेक्ट कर सकते हो और आपके मन में जो भी क्वेरी है एग्जामिनेशन से रिलेटेड, उनके प्रिपरेशन से रिलेटेड, आप उनके साथ डिस्कस कर सकते हो। आइए बढ़ते हैं अपने पहले वर्ड की तरफ, जो कि है आज का क्रोनीइज्म। क्रोनीइज्म का हिंदी में अर्थ होता है दोस्तवाद, या बहुत सारे लोग इसको पक्षपात भी कहते हैं। तो याद रखिएगा, क्रोनीइज्म का हिंदी में अर्थ होता है दोस्तवाद या पक्षपात। आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो, and these are first patronage, second one is disdain and the last one is patronising. आप इसके एंटोनिम्स को भी लिख सकते हो, and these are first competition, second one is hostility and the last one is enmity. आइए दोस्तों, हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ लिखा है, सुशांत सिंह राजपूत, ये हमारे सुशांत सिंह राजपूत जी थे जिनका देहांत हो चुका है। Was trying to make it on in a world structured around nepotism and cronyism, claimed some reports. इसका हिंदी में अर्थ हुआ कि सुशांत सिंह राजपूत अपने दम पर भाई भतीजावाद, निपोटिज्म का हिंदी में अर्थ होता है भाई भतीजावाद, और पक्षपात यानी क्रोनिज्म के आसपास बनी दुनिया में खुद को बनाने की कोशिश कर रहे थे, ऐसा कुछ रिपोर्ट ने दावा किया। I hope दोस्तों ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। आइए बढ़ते हैं अपने दूसरे वर्ड की तरफ, जो कि है रैवेज। रैवेज का हिंदी में अर्थ होता है तहस नहस कर देना। आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो, and these are first damage, second one is demolish, third one is devastate, fourth one is disrupt and the last one is overrun. आप इसके एंटोनिम्स को भी लिख सकते हो, and these are first assist, second one is build, third one is construct and the last one is create. आइए दोस्तों, हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ लिखा है, cyclone Amphan has ravaged Kolkata and surrounding areas. ये कोलकाता का पीक है, तो इसका हिंदी ये हुआ कि चक्रवात अम्फान ने कोलकाता और आसपास के इलाकों को तहस नहस कर दिया, यानी एक तरह से उसका विध्वंस कर दिया, विनाश कर दिया। I hope दोस्तों ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। आइए बढ़ते हैं अपने तीसरे वर्ड की तरफ, that is forefront. Forefront का हिंदी में अर्थ होता है सबसे आगे। आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो, and these are first front, second one is lead, third one is spearhead, fourth one is head and the last one is prominence. आप इसके एंटोनिम्स को भी लिख सकते हो, and these are first followers and the last one is last place. आइए दोस्तों, हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ पे लिखा है, the forefront of India's battle against COVID nineteen, doctor Harshvardhan, ये हमारे डॉक्टर हर्षवर्धन जी हैं, is set to take charge as the chairman of the WHO Executive Board on May 22nd. इसका हिंदी में अर्थ हुआ कि कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध या उसके खिलाफ भारत की लड़ाई में सबसे आगे डॉक्टर हर्षवर्धन जो हैं, उन्होंने 22 मई को डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभालने के लिए तैयार हैं। I hope दोस्तों ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। आइए बढ़ते हैं अपने चौथे वर्ड की तरफ, that is substantive. Substantive का हिंदी में अर्थ होता है मौलिक, या बहुत सारे लोग इसको मूलभूत भी कहते हैं, ठीक है, मूलभूत भी आप इसको कह सकते हो। तो याद रखिएगा सब्सटैंटिव का हिंदी में अर्थ होता है मौलिक या मूलभूत। आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो, and these are first basic, second one is central, third one is elementary, fourth one is essential, fifth one is fundamental and the last one is original. आप इसके एंटोनिम्स को भी लिख सकते हो, and these are first hypothetical and the last one is immaterial. आइए दोस्तों हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ पे लिखा है, डोनाल्ड ट्रंप, ये डोनाल्ड ट्रंप हैं जो यूएस के प्रेसिडेंट हैं, asked the W H O to commit to major substantive improvements within the next thirty days. इसका हिंदी में अर्थ हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप ने डब्ल्यू एच ओ को अगले तीस दिनों के भीतर प्रमुख मौलिक या मूलभूत सुधारों के करने के लिए वचनबद्ध होने के लिए कहा। I hope दोस्तों ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। आइए बढ़ते हैं अपने लास्ट वर्ड की तरफ, that is chaotic. Chaotic का हिंदी में अर्थ होता है अस्त व्यस्त। आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो, and these are first confused, second one is disordered, third one is lawless, fourth one is messy and the last one is unsettled. आप इसके एंटोनिम्स को भी लिख सकते हो, and these are first orderly, second one is organised and the last one is tidy. आइए दोस्तों हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ लिखा है, there was a chaotic situation across the cities as government decided to open liquor shops since May. इसका हिंदी में अर्थ हुआ कि शहर में अस्त व्यस्त की स्थिति थी क्योंकि सरकार ने मई से शराब की दुकानें खोलने का फैसला किया। I hope दोस्तों ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। So thank you so much for watching this video. Please try to support our channel Selection Mentor and also thank you so much for staying with us. Please इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड जो मन हो आपका कमेंट कीजिए। Have a good day.